दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल AB TECH में। आज है 21 सितंबर 2022 और जान लेते हैं आज की महत्वपूर्ण खबरें जो आज के प्रमुख समाचार पत्रों पे छाई हुई हैं। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे खंड शिक्षा अधिकारी भर्ती 2019 की ऑफिशियल कट ऑफ के बारे में। आप लोग जानते होंगे कल इसकी ऑफिशियल कट ऑफ जारी कर दी गई है। वे अभ्यर्थी जो मुख्य परीक्षा में बैठे हैं, शामिल हुए हैं, अपने प्राप्तांक और कट ऑफ चेकआउट कर सकते हैं वेबसाइट में लॉगिन करके। Government job centre dot com पर जो है लिंक एक्टिवेट कर दिया गया है, वहाँ पर जा कर के आप चेकआउट कर सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में हम आपको कट ऑफ बता रहे हैं जो कि ऑफिशियली डिक्लेयर की गई है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इस लेटर में, इस न्यूज़पेपर में सारा कुछ बताया गया है। यहाँ पर देखिए कि जो कट ऑफ मुख्य परीक्षा की गई है फाइनल सिलेक्शन के लिए वो इस तरीके से है। जनरल की जो कट ऑफ गई है अधिकतम दो सौ उनतालीस है, लेकिन न्यूनतम कट ऑफ की बात करें तो दो सौ आठ है, जिसका दो सौ आठ नंबर मिला है जिसको वो सेलेक्ट हुआ है। वहीं पर बात कर लेते हैं ओबीसी की कट ऑफ। तो ओबीसी की जो कट ऑफ है वो ईडब्ल्यूएस से ज़्यादा गई है। ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ गई है दो सौ पाँच अधिकतम है और न्यूनतम एक सौ अट्ठानवे। वहीं पर जो ओबीसी है उसकी कट ऑफ जो अधिकतम कट ऑफ है दो सौ आठ, लेकिन न्यूनतम जो अंक रहा है कट ऑफ के लिए वो दो सौ तीन है। आपको बता दें लोक सेवा आयोग की तरफ से अधिकतम एवं न्यूनतम कट ऑफ जारी की जाती है, लेकिन आपको सिर्फ न्यूनतम से मतलब होना चाहिए, अधिकतम मालूम होना चाहिए, लेकिन न्यूनतम जो बताया गया उससे नीचे अगर आपके मार्क्स होंगे मुख्य परीक्षा में तो आपका चयन नहीं हुआ है, और जिसका ऊपर है तो उसका चयन हुआ है। एससी की बात कर लेते हैं तो एससी की जो कट ऑफ यहाँ पर है अधिकतम है दो सौ आठ और न्यूनतम है एक सौ सत्तासी। इसी तरीके से एसटी की कट ऑफ जो है वो अधिकतम है एक सौ अस्सी और न्यूनतम है एक सौ सत्तावन। डी एफ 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 का जो अधिकतम कट ऑफ है दो सौ चौदह, न्यूनतम एक सौ सत्तावन है। भूतपूर्व सैनिक जो अधिकतम कट ऑफ है दो सौ तीन है, न्यूनतम कट ऑफ जो है एक सौ इक्यासी है। बाकी जितने भी महिलाएं हैं तो महिलाएं जिस कैटेगरी से संबंधित है उसी कैटेगरी में उनको रखा गया है। और यहाँ पर ये कट ऑफ आप लोग देख सकते हैं टेबल के अनुसार जो जो कट ऑफ मैंने आपको बताई वही सारी कट ऑफ यहाँ पर भी मेंशन है। चलिए बात कर लेते हैं हम लोग अगली अपडेट के बारे में। यहाँ पर अपडेट है असिस्टेंट प्रोफेसर परिणाम के बारे में लिखा है चार विषयों का बदलेगा परिणाम। अशासकीय सहायता प्राप्त महाविद्यालयों में विज्ञापन संख्या पचास के तहत की गई असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती के चार विषयों का परिणाम बदलेगा। लिखा है कि हाईकोर्ट ने महेंद्र कुमार वर्मा और विनोद कुमार पाल की याचिकाओं पर पंद्रह व सोलह सितंबर को क्रमशः असिस्टेंट प्रोफेसर अर्थशास्त्र व संस्कृत के परिणाम संशोधित करने का आदेश दिया है। दोनों अभ्यर्थियों का परिणाम तैयार करते समय एक एक प्रश्न के अंक जोड़े नहीं गए थे। यही गलती जो हुई है शारीरिक शिक्षा और गणित विषयों के परिणाम में भी हुई है और इस वजह से इनका भी परिणाम बदलने की यहाँ पर न्यूज दी गई है।
बात कर लेते हैं प्रधानाचार्य भर्ती 2013 के बारे में। आप लोग जानते हैं चयन बोर्ड में प्रधानाचार्य भर्ती 2013 की जो प्रोसेस है पूरी हो गई है, इंटरव्यू पूरी हो चुकी है और अभी हाल ही में चयन बोर्ड के लिए एक आदेश कोर्ट की तरफ से आया था कि चयन बोर्ड में जो अध्यक्ष साहब हैं वो कार्य करने के लिए फ्री हैं, सदस्यों के ना होने से कोई भी कार्य रोका नहीं जाएगा, ऐसा कुछ आदेश आया था। तो उसी के संबंध में यहाँ पर अपडेट किया गया है कि अब एक चयन बोर्ड की तरफ से एक लेटर जारी किया गया है और इस लेटर के माध्यम से चयन बोर्ड प्रधानाचार्य भर्ती 2013 के रिजल्ट की उम्मीद जगी है। ये जो लेटर है उप सचिव विनय कुमार गिल ने डीआईओएस के लिए जारी किया है और इसमें अधियाचित विद्यालयों की वर्तमान स्थिति की रिपोर्ट 23 सितंबर तक मांगी गई है ताकि अनंतिम परिणाम जारी किया जाए तो इसमें कोई दिक्कत ना आए और आराम से कार्रवाई गतिमान हो। तो छः सौ बत्तीस पदों पर प्रधानाचार्य भर्ती का चयन होना है और इसके लिए देखिए यहाँ पर बताया गया कि अब इस लेटर के जारी होने के बाद परिणाम शीघ्र ही जारी किया जा सकता है। बात करेंगे प्रधानाचार्य भर्ती को, सॉरी परिषदीय विद्यालयों में भर्तियों को लेकर के, तो परिषदीय स्कूलों में शिक्षकों के तिरसठ हज़ार पद खाली बताए गए हैं। यहाँ पर देखिए अपडेट किया गया, बेसिक शिक्षा राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार संदीप सिंह ने विधानसभा में विधायक प्रसन्न कुमार और मनोज कुमार पारस के एक सवाल के जवाब में बताया कि परिषदीय स्कूलों में करीब तिरसठ हज़ार पदों के शिक्षकों के पद खाली हैं। ग्रामीण स्तर पर इक्यावन हज़ार एक सौ बारह पद खाली हैं और शहरी स्कूलों में बारह हज़ार एक सौ उनचास पद खाली हैं। लेकिन समस्या यहाँ पर यह कि इतनी ज़्यादा पद खाली होने के बाद भी प्राइमरी टीचर्स की भर्तियाँ जो है वो नहीं की जा रही, छात्रों में इससे आक्रोश है। पुलिस रेडियो संवर्ग में ढाई हज़ार पदों पर भर्ती जल्द। तो पुलिस भर्ती के लिए जो लोग भी तैयारी कर रहे हैं तो रेडियो संवर्ग के अंतर्गत ढाई हज़ार पदों पर भर्ती का विज्ञापन आएगा और 6 अक्टूबर को कार्यदायी संस्था के लिए खुलेगी निविदा। फिलहाल निविदा की प्रक्रिया इस समय शुरू हुई है, टेंडर की प्रक्रिया शुरू है, आपका जल्द ही विज्ञापन देखने को मिलेगा। नर्सिंग कॉलेजों में 233 शैक्षणिक पदों पर भर्ती की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। ठीक है, तो जो भी शैक्षणिक पद हैं इन पर भर्तियां होंगी। इन पदों के लिए 7 अक्टूबर तक चिकित्सा शिक्षा एवं प्रशिक्षण महानिदेशालय की वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन आप लोग कर सकते हैं। ये सभी पद संविदा के आधार पर भरे जाएंगे। ये भर्ती जालौन, बदायूं, आजमगढ़, बांदा, अम्बेडकर नगर व सहारनपुर स्थित राजकीय मेडिकल कॉलेजों एवं अयोध्या, बस्ती, बहराइच, फिरोजाबाद, शाहजहांपुर के स्वशासी राज्य चिकित्सा महाविद्यालय और कानपुर व कन्नौज के नर्सिंग कॉलेजों के लिए हो रही है। ठीक है, वेतनमान भी यहाँ पर बताया गया कि अच्छा खासा यहाँ पर वेतनमान दिया जाएगा। प्रधानाचार्य प्रोफेसर को एक लाख अड़तालीस हज़ार रुपये मिलेंगे, उप प्रधानाचार्य को एक लाख बीस हज़ार मिलेंगे, एसोसिएट प्रोफेसर को अस्सी हज़ार, असिस्टेंट प्रोफेसर को सत्रह हज़ार और ट्यूटर को पैंतालीस हज़ार रुपये प्रति महीना मानदेय दिया जाएगा, यानी कॉन्ट्रैक्ट बेसिस भर्ती है।
जूनियर एडेड शिक्षक भर्ती को लेकर के अपडेट है कि शासन को भेजा शिक्षक भर्ती का संशोधित परिणाम। तीन हज़ार उनचास सहायता प्राप्त जूनियर हाई स्कूलों में सहायक अध्यापक एवं प्रधानाध्यापक भर्ती के लिए अठारह सौ सत्तानवे पदों पर भर्ती के लिए पीएनपी की तरफ से शासन को संशोधित जो परिणाम वो भेज दिया गया है। आपको बता दें यहाँ पर बयालीस हज़ार छाछठ अभ्यर्थी क्वालिफाई हुई हैं और सहायक अध्यापक के लिए और प्रधानाध्यापक के लिए पंद्रह सौ चवालीस अभ्यर्थी क्वालिफाई हुए हैं। अब निदेशालय के स्तर से इनकी जो काउंसलिंग होगी, ज्वाइनिंग प्रक्रिया पूरी की जाएगी। कैसे होगा, क्या होगा, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगे, इसका डिटेल्ड वीडियो हमने बना दिया हुआ है, आपको हमारे चैनल पर उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा। बात कर लेते हैं deled direct admission को लेकर के। शासन ने डीएलएड में सीधे प्रवेश की मंजूरी दे दी है और लिखा है कि 2022 प्रशिक्षण के तहत रिक्त सीटों को शत प्रतिशत भरे जाने के लिए शासन ने सीधे प्रवेश की अनुमति दे दी है। दो चरणों की काउंसलिंग के बाद करीब 80 फीसदी अभी भी खाली हैं। तो यहाँ पर लिखा है कि डाइट में दस हज़ार छः सौ सीटें खाली हैं, दस हज़ार छः सौ सीटें हैं और निजी कॉलेजों में दो लाख छः हज़ार सीटें हैं, जिसमें से तकरीबन इकतालीस हज़ार सीटें ही अभी भर पाई हैं। तो फिलहाल जो भी अभ्यर्थी डायरेक्ट एडमिशन लेना चाहते हैं तो यहाँ पर देखिए लिखा है कि इसके निजी संस्थान अभिलेखों की जांच करते हुए इक्कीस से छब्बीस सितंबर तक सीधे प्रवेश देंगे। इस दौरान अभ्यर्थी से रोज़ सुबह दस से अपराह्न चार बजे तक आवेदन लिए जाएंगे। अभ्यर्थियों की मेरिट लिस्ट भी तैयार करके नोटिस बोर्ड पर लगाई जाएगी और अभ्यर्थियों का प्रवेश वेबसाइट पर लॉक किया जाएगा। प्रवेश लेने वाले सभी अभ्यर्थियों की सूचना जो है अट्ठाईस सितंबर तक ऑनलाइन कर दी जाएगी। तो जो भी अभ्यर्थी एडमिशन लेना चाहते हैं वो सिर्फ आपको कॉलेज जाना है, जिस भी कॉलेज से आप डीएलएड करना चाहते हैं, बाकी सारी फॉर्मेलिटीज़ आपको कॉलेज में ही करनी होंगी। राजकीय आश्रम पद्धति इंटर कॉलेजों में प्रवक्ता भर्ती का रिजल्ट जारी कर दिया गया। जो भी अभ्यर्थी एग्जाम दिए हैं, मुख्य परीक्षा में बैठे हैं, वो अपना जो रिजल्ट है चेकआउट कर सकते हैं government job centre dot com website पर। गणित, भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान में इक्यानवे पदों का परिणाम जारी कर दिया गया है। वहीं जीव विज्ञान के तैंतीस पदों का परिणाम अभी जारी नहीं किया गया है। अठारह अगस्त दो हज़ार इक्कीस को भर्ती का विज्ञापन जारी किया गया था और भर्ती के लिए बयालीस हज़ार आठ सौ चौदह अभ्यर्थियों ने आवेदन किए थे। प्रारंभिक परीक्षा में बीस हज़ार आठ सौ तिरासी अभ्यर्थी शामिल हुए, जिसमें सत्रह सौ तिहत्तर अभ्यर्थियों को मुख्य परीक्षा के लिए सफल घोषित किया गया था। एक मई दो हज़ार बाईस को मुख्य परीक्षा करवाई गई थी, उसी के आधार पर यह रिजल्ट जारी हुआ है। बात करेंगे यहाँ पर हम लोग इलाहाबाद विश्वविद्यालय में एडमिशन को लेकर के, तो पीजी प्रवेश स्थगित कर दिए गए, अब ऑनलाइन दाखिले लिए जाएंगे। फीस जमा होने के बाद अब अभिलेख सत्यापन भी ऑनलाइन होगा। तो कुल मिलाकर के ऑफलाइन प्रवेश प्रक्रिया अगले आदेश तक स्थगित कर दी गई है। प्रवेश अब पूरी तरीके से ऑनलाइन करवाए जाएंगे।
एक्सरे टेक्नीशियन भर्ती 2016 कोर्ट को लेकर कोर्ट अपडेट को लेकर के यहाँ पर खबर आई है कि चयन सूची को चुनौती देने वाली याचिका खारिज। इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ खंडपीठ ने एक्सरे टेक्नीशियन भर्ती 2016 की जारी चयन सूची को चुनौती देने वाली याचिका को खारिज कर दिया है। न्यायालय ने पाया कि चयन प्रक्रिया में नियमों का पालन न करने का दावा सही नहीं है और इसमें आशीष पांडे व सोलह अन्य की याचिका जो दायर की गई थी वो सभी खारिज कर दी गई हैं। अंत में बीएड काउंसलिंग को लेकर के अपडेट है कि बीएड काउंसलिंग के लिए आदेश का पत्र वायरल। बीएड काउंसलिंग के लिए कल से एक पत्र वायरल हो रहा है जिसकी सूचना दी गई थी आप लोगों को। तो यहाँ पर बताया यह गया है कि ये देखिए जो क्या कहते हैं कुल सचिव हैं, उनका कहना है कि जो पत्र जारी हुआ है कुल सचिव डॉक्टर राजीव कुमार का कहना है कि जो पत्र वायरल हो रहा है उसमें जो जानकारी मिली है उनको अभी तक यानी यूनिवर्सिटी को अभी तक इसके बारे में कोई जानकारी नहीं मिली है और ये तथ्यात्मक तत्र जो पत्र है ये तथ्यात्मक प्रतीत नहीं हो रहा है। साथ में पत्र में कई सारी शाब्दिक त्रुटियां भी हैं। साथ में जो संबोधन करने के लिए जो दस्तखत किए गए, हस्ताक्षर किए गए हैं वो भी गलत हैं। तो फिलहाल ये जो है अपडेट इसे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर कि जो सोशल मीडिया पर पत्र वायरल हो रहा है वो अभी इसमें ऑफिशियल नहीं बताया गया है। तो अगर कोई ऑफिशियल पत्र बीएड काउंसलिंग के बारे में जारी होता है तो चैनल के माध्यम से आप लोगों को ज़रूर अपडेट किया जाएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।